तो सर कितने marks का chapter आएगा यह 10 marks का ठीक है और जितने कम marks का है यह 10 marks 12 के हिसाब से तो लगेगा बहुत ज्यादा नम्मर का है लेकिन graduation के हिसाब से कम marks का ही है तो यह chapter hardly 2 से 3 दिन में खतम हो जाएगा maximum 3 days में सारे questions करके खतम कर देंगे अब inventory का मतलब क्या है सर inventory का मतलब है आपका stock inventory का मतलब है that is stock और सर स्टॉक का manage करना manage करना stock का बहुत important रहता है अगर आपने stock को manage नहीं किया तो आपका business loss में भी जा सकता है जैसे मान लेते हैं simple सी बात chemist की दुकान की बात करते हम chemist की जो सबसे medicine की बात होती है expiry और हर एक product की तो वैसे expiry की होती है तो अगर माल लेते हैं कि हम goods को खरीते हैं पुराने वाले माल को मैंने क्या करा पुराने वाले माल को पीछे रखा और नए वाले माल को आगे रखा और मैंने क्या करा पुराने वाले माल को पीछे ही रहने दिया आगे वाला माल सारा बेशते गए बेशते गए बेशते बाद यह तो सारा क्या हो गया खराब हो गया यानि आपने अपने इंवेंटरी ठीक से मैनेज नहीं करी आप दुकान पर बैठे हो और आपको यही नहीं पता कि आपके दुकान के अंदर समान है भी या नहीं है कस्टमर आता है आप ढूंडते हो नहीं मिला कस्टमर वापस च आपके पास देखा जाए इसी के साथ साथ मान लिया जाए कुछ ऐसे प्रड़क्ट भी हो सकते हैं जो की आपके पास है तो लेकिन आपको मिल नहीं रहे दुकान के इंदर फिर भी आपने कस्टमर को वापस कर दिया तब भी आपका बिजनस लॉस में जा सकते हैं और इन सभी का बचने का एक ही तरीका है कि आप अपने स्टॉक यानि जो परचेस समान करते हो उस स्टॉक को अच्छे से मिंटेन करो हर बिजनस के अंदर एक चेन होता है मल्टीपल क्या चेन होता है सर बिजनस के अंदर वो देखिए सबसे पहले आपका होता है एक दुकान ज जाएगा कास्टमर से जो दुकान होता है इनका हर दुकान का एक होता है गोडाउन गोडाउन होता है अब जो यहां से समान यहां पर जाता है ना इस गोडाउन से यहां पर जाता है यही होता है हमारा normal Sometimes गोडाम में पड़ा हुआ है लिया क्योंकि हम सारा समान यहाँ पे रख नहीं सकते हैं क्या space की problem और क्या सर समान बेस्ट हो सकता है यहां पर गोडान में secured है थोड़ा और ये समान किससे खरीदते हैं सर ये समान खरीदते हैं किसी ना किसी मान लेते हैं manufacturer स तो सर हमें जो इन्वेंटरी है इस इन्वेंटरी को जब हम मैनेज करते हैं तो मैनेज करने के लिए हमें एक रजिस्टर मिंटेन करना होता है और सर जो रजिस्टर हम मिंटेन करेंगे जैसे स्कूल के अंदर आपके अटेंडेंस के लिए एक रजिस्टर मिंटेन करते थे उस रजिस्टर को क्या बोलते थे हम अटेंडेंस रजिस्टर आप tuition के अंदर अलग register maintain करते थे और घर के अंदर अलग register maintain करते थे कुछ class work के register है कुछ home work के register same इस stock को भी register maintain करा जाता है उसको बोला जाता है that is store laser laser का मतलब होता क्या है laser का मतलब register से है laser का मतलब बिलकुल भी ऐसा नहीं समझना कि ये वाला लेजर की बात चल रहा है ये लेजर नहीं है लेजर का मतलब सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर है और स्टोर लेजर मेंटेन किया जाएगा सर जो store laser maintain किया जाएगा हमारा इस store laser की maintain की बात करें तो कौन करेगा store laser को maintain यह आपका यह करेगा store laser को maintain यह गोडाउन वाले आपको कोई भी समान लेना होगा आप फट से फोन करोगे यहाँ पे आपका एक परसन बैठा होगा जिसको बोला जाता है store keeper जिसको बोला जाता है store keeper जो कि गोडाउन में बैठा है कोई समान लेने आया आपके दुकान में समान नहीं आपने फट से फोन किया भाई एक काम कर यह समान चेक करके बता है या नहीं है वो बताएगा है ठीक है भेज दे यह यहां से इसको समान देगा किसको समान देगा सर यह यह गोडाउन देगा customer को नहीं दुकान को देगा दुकान फिर customer को देगा तो जब यह यहां से यहां समान देगा तो इसको बेचा तो नहीं है न इसने तो हम यहां पे इसके लिए word use करेंगे इसने क्या कर दिया इशू ठीक है तो इशू का मतलब मैंने बेचा नहीं है मैंने भाई सामने से आया मेरे पास शोरूम से मालिक ने हुकम किया कि भाई मेरे को समान भेज दो और मैंने भेज दिया कहना है सर गो डाउन ट्रेडिंग में जाता है अभी हम प्रॉफिट एंड लॉस मतलब ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहे है गो डाउन रेंट वैसे ट्रेडिंग का पार्ट होता है और यहां से यहां समान आएगा तो इसने परचेज नहीं किया होगा इसने रिसीव किया होगा क्योंकि परचेज करने का अधिकार तो ओनर को होता है गो डाउन तो क्या होता है समान आया ठीक है भाई रख दे समान गया ठीक है भाई तू ले जा समान और जब समान आता है तो आपने दिखा होगा जनरली ट्रक आएगा ट्रक से फिर समान गोडाउन में उतरेगा, फिर गोडाउन से यह एक थोड़ा सा mind make, imagine करो के हाँ भाई, गोडाउन में समान आ रहा है, तो हमें किसके लिए accounting करना है इस गोडाउन के लिए, और गोडाउन वाले accounting करेंगे, कहां accounting करेंगे, that is, store laser में, अब गोडाउन वाले द जो store laser बनाया जाएगा laser दो तरीके के हो सकते हैं sir store laser दो तरीके के बिलकुल एक हो सकता है periodical एक हो सकता है periodical एक हो सकता है perpetual perpetual सर्फ periodical क्या होता है और perpetual क्या होता है spiritual का मतलब होता है कि भाईया वहां पे हफते में एक दिन इंट्री करें गे समान आ गया, ठीक है वाई एक हफते में बहुत कम समान आता है तो एक दिन बैठके सारे रेजिस्टर में इंट्री कर देते यानि यहाँ पे हो सकता है time के according यानि हो सकता है weekly हो सकता है आपका monthly ऐसे entry करेंगे हो सकता है तीन दिन बाद perpetual का मतलब होता है रोजाना रोजाना मतलब regular समाना आया जो go down के अंदर बंदा बैठा हुआ है भाई रखो कितने डब्बे यह आगे वो लिखता रहेगा रखवाता रहेगा लिखता रहेगा रखवाता रहेगा रखवाता रहेगा वो perpetual हो गया तो आपके हिसाब से best कौन सा है perpetual best है या फिर periodical तो best perpetual है accuracy वहाँ पर जाता होता है तो हमारे exam के अंदर जो store laser बोला जाएगा वो किसी से भी पूछा जा सकता है तो हमें बनाना कौन सा है perpetual पहले तो आपको theme पता होना चाहिए यह chapter बना क्यों है chapter सीख क्यों है कहां से आया नहीं आया तो go down के अंदर जो store की पर बैठा होता है वो एक register maintain करने वाला है वो register कैसे maintain होता है वो हम करेंगे और हम सीखेंगे ताकि future में आपकी job कहीं go down या कहीं register maintain करने में लगता है तो वहाँ पे किस तरीके से आप उस register को maintain करोगे आपको पता होना चाहिए और उसके अंदर भी दो टाइप है या तो आप periodical register को maintain करोगे future में या फिर कैसे करोगे perpetual तो हम पहले perpetual वाले point को पढ़ेंगे फिर periodical वाले point को पढ़ेंगे तो अगर हम बात करते हैं perpetual inventory system perpetual inventory इसको करने के हमारे पास तीन methods हैं हाला कि वैसे ज्यादा methods हैं लेकिन popular method तीन हैं जो कि आपको सीखना होगा एक होगा हमारा last in last out last in and last out method जैसे आपको एक तारिक को समान आया दो तारिक को समान आया तीन तारिक को समान आया ठीक है तीन दिन आपके पास समान आया अब आप तीन तारिक को खड़े हो तीन तारिक वाले दिन पे हो तो सबसे last में कों सा समान आया सबसे last में कों सा समान आया मैंने last in last out last in last out नहीं है last in first out पहले first out करते हैं first out सबसे last में कों सा समान आया ये वाला समान आया अगर मेरे पास office से order आता है कि भाई एक काम कर तू समान भिजवा दे तो मेरे पास तीन समान है एक इस दिन भी समान पड़ा हुआ है इस दिन भी समान पड़ा हुआ है इस date पे भी समान पड़ा हुआ है तो last in सबसे last में तीनो डेट में से एक तारिक, दो तारिक, तीन तारिक तो हम तीन तारिक पे हैं तो सबसे last वाली डेट कौन सी है? तीन तारिक इसको सबसे पहले बेच दो first out मतलब इसको बेच दो यानि एक तरीके से मैं कहूं तो इस method के हिसाब से new वाला जो हमारा समान होता है new वाला जो हमारा goods होगा उसको पहले हमें send करना है है ना यही हुआ इसका मतलब बहुत सारे ऐसे product होते हैं जो कि जितना पुराना होता है उतना महंगा हो जाता है बहुत सारे ऐसे product होते हैं और बहुत सारे ऐसे product होते हैं और नए वाला हमारा महंगा होते है पुराने वाला सस्ता होते है generally हमने यह देखा है पुराना समान सस्ता मिलता है लेकिन कुछ एक product हमारा जैसे मैं simple सा example लूँ तो wine की बात करते हैं दारू की बात करते है तो वाइन के अंदर क्या मानना है कि जितना ज़्यादा पुराना होगा, उतना महंगा होगा तो दुकांदार क्या चाहेगा कि पुरानी वाली रहने दे, इसे महंगा करके बेचेंगे, नई वाली को पहले बेचते हैं और इस method को हम एक popular नाम से, short form नाम से जानते हैं, that is LIFO, लीफो, और exam में भी आपको लीफो ही बोला जाएगा, यानि आप अपने register को maintain करिए, किसके according maintain करिए, सर, लीफो के according अपने register को आप maintain करके दिखाईए, लीफो के according, लीफो मतलब last in, last out, मतलब नए वाला माल पहले भेज़ दो, सोरूम में, पुराने वाले को हम बाद में भेजेंगे, दूसरा method आजाता इसके अंदर, that is, first in, आपके सामने date है, जैसे एक तारिक, दो तारिक, तीन तारिक, एक परबरी, दो परबरी, तीन परबरी, अब आप इस date पे खड़े हो, तो तीन तारिक को और एक तारिक में सब्से पहले कोन सा माल आया हमारा godown में, एक तारिक वाला सबसे पहले आया सबसे पहले आया एक तारिक वाला तो जो first in है उसको पहले बेचो यानि इस case के अंदर होगा क्या पुराने माल को पहले बेचा जाए बेचा जाए यानि भीजा जाए यानि old goods को first मैं sold word यहां पर लगा देता हूँ क्योंकि हमारे दिमाग में थोड़ा चलता है जल्दी समझ में आता है पुराने माल को पहले बीचो बाकी बाकी यह सोल्ड नहीं होगा यह इस्जू होगा मैंने समझाया था क्यूंकि हम गोडाउन से शोरूम को भेज़ेंगे यह कब होता यह Ananda मिलक के प्रादे के इंदर जैसे मैं दीखता हूं कि सुभध में इवनिंग में जो म Wellington tril में आता है वह सबसे पहले क्या करते है कि वह पुराने वाले बेचल और वाले को नई अंदर रखेंगे वाला कोई दूद की थैली अगर बची हुई है दूद का कोई packet बचा हुआ है सुबह मॉर्णिंग वाला तो हम क्या करेंगा पहले इसको साम को बेचतो और जो साम को आएगा उससे रख लेंगे कल सुबह बेचेंगे क्योंकि खराब हो जाएगा तो कुछ बिजनस्मेन इस तरीके से रेइस्टर मिंट दिन करते हैं तो आपको तो हर हिसाब से आना चाहिए कुछ बिजनस्मेन बोलते हैं और ऐसा पता है क्यों हो रहा है क्योंकि हर दिन रेट बदद जाता है ऐसा हो सकता है कि एक तारिक को दूद का भाव था 10 रूपे लिटर और ऐसा हो सकता है कि तीन तारिक को भाव हो गया 12 रूपे लिटर कई बार आप जाते होगे कल तो मैंने इतने का लिया था आज इतने का हो गया तो daily basis पे आप सबजी की बात कर लेते हैं सबजी तो daily rate चेंग जाता है तो हमारा rate का बड़ा पंगा आता है इसके अंदर तीसरा हमारा है weighted average weighted average weighted average method इसका कोई short form name नहीं है इसका है that is FIFO तो आपने बुग में भी देखेंगे ना unit में तो यही नाम लिखा होगा inventory के बाद लीफो एंद फीफो एंद विटेड एबरेज और इस सारी बातों को सिखाया जाता है as per AS2 accounting standard 2 इन बातों को govern करता है तो इस chapter के साथ हमारा accounting standard भी हो जाता है that is accounting standard 2 और हम क्या सीख रहे हैं sir अपना store laser बनाना यानि register maintain करना register maintain करने के दो तरीके हैं या हो सकता है periodical हो या हो सकता है कैसे हो perpetual हो अगर हम बात करें periodical का हम बात में करेंगे पहले perpetual का कर लेते हैं तो perpetual भी register maintain करने के कितने तरीके हैं तीन हो सकता है leafo, fifo या weighted average leafo में नए वाला माल बेचना है fifo में पुराने वाला माल बेचना है weighted average के अंदर हमें ना तो नया ना तो पुराना हम mix करके बेचेंगे और mix करके वो बेचते हैं जिनका rate बहुत जल्दी fluctuate हो जाता है जैसे कि stock market के अंदर shares वगेरा जो बेचे जाते हैं वो weighted average पे बेचे जाते हैं मतलब कि average निकलता है एक rate जैसे माल लेते हैं सुभए मैंने 10 रुपे किलो माल लेते हैं प्याज खरीदा फिर दो फैर में मैंने 12 रुपे किलो प्याज खरीदा और मुझे साम को बेचना है तो ना तो ऐसा तो नहीं है कि मैं एक घंटे 10 रुपे किलो बेच दूँ और फिर बाकी के घंटे 12 रुपे किलो बेच दूँँगा तो मैं एक average price निकल लूँँगा और मिर को जो price पढ़ाना 10 और 12 रुपे का हिसाब से पढ़ा तो मैं 11 रुपे के हिसाब से भी चूँगा तो that is weighted average समझे तो हम तीनों method रेखेंगे इसमें majorly जिस बच्चे को format समझ में आ गया और format सभी को समझ में आ जाता है तो दो से तीन दिन लगना है कृष्णा का कहना है सर ट्रेडिंग अकाउंट profit and loss सर गो डाउन ट्रेडिंग में जा रहा है profit and loss में गो डाउन रेंट जो है वो ट्रेडिंग में जाएगा यह पुरानी चीज़े हैं यहां तक सभी बच्चों को सारी चीज़े समझ में आ रहे हैं अब देखते हैं आगे सर इसका करने का क्या format होगा register किस तरीके से बनेगा question तो हम बाद में देखेंगे मैं साथ के साथ अपना ही एक question बना लेता हूँ और मैं करता जाओं इस question को करने के बाद थोड़ा counting equation ही आता जाता है तरीके साथ में आता है देखे देट पर्टिकुलर इसके बाद यहां पर आएगा रिसीव अब रिसीव जब करोगे तो वहां डिटेलिंग होनी बहुत जरूरी है सर क्या क्या डिटेलिंग होनी चाहिए रिसीव में रिसीव में तीन डिटेलिंग होनी जरूरी है इसका कलर चेंजर सर आपके पास क्वांटिटी होना जरूरी है कि कितने क्वांटिटी आपको रेट पता होना चाहिए और टोटल कितने का रिसीव हुआ 10 किलो समान 10 रुपे के रिड़ से तो टोटल 10 रुपे 10 के जब से 100 रुपे का समाना है ठीक है इसके बाद यहां लिखेंगे इशू अब इशू के अंदर भी सेम तीन कॉलम बन जाएंगे कौन कौन से तीन कॉलम सर कौन्टिटी कितने आपने दिये किस रेट के दिये और क्या आपका टोटल रुपीस का गया अब लास्ट में आएगा देट इस बैलेंस बैलेंस में भी तीनो डिटेल देनी पड़ेगी आपको कि भाईया कौन्टिटी कितने बचे किस रेट वाले कौन्टिटी किया टोटल कितने बचे यानि कौन्टिटी रेट एंड टोटल आपका आंसर एक्जामनर ये पूछेगा अब मैं एक कुशन कर लेता हूँ और जो मैं ये कुशन कर रहा हूँ यहाँ पे ओपर लिख रहा हूँ मैं स्टोर लेजर ऐसे तो कोई भी कर सकते थे लेकिन मैंने फीफो ले लिया फीफो का मतलब जो पहले आया था वो पुराने वाले माल को बेच दूँ सबसे पहले मैं सारी बाते यहाँ पर लिखता जाऊँगा और उससे करता जाऊँगा माल लेते हैं मैंने एक जनवरी को एक एक को माल लो एक एक को मैंने रिसीव किया 100 quantity रिसीव किया 5 रुपे के हिसाब से that is 500 100 quantity रिसीव किया 100 तो इस दिन मैंने कुछ भी इसू नहीं किया तो मेरे पास समान जो बचा 100 quantity बदा 5 रुपे के हिसाब से 500 समझ मैं यहां तक फिर से 2 तारिक को मैंने फिर से रिसीव किया that is मैंने 300 quantity रिसीव किया that is 6 रुपे के हिसाब से अब 1800 यहां पे कुछ भी नहीं है अब यहां पे मेरे पास 2 तरीके के वराइटी हो गए 100 quantity 5 वाले और 300 quantity 6 वाले यानि 500 और यह 1800 mix नहीं करना आपने question मैं अपनी हिसाब से बोलता जा रहा हूं लिखता जा रहा हूं तीन तारीक को तीन तारीक को तीन एक को अगेन मैंने रिसीव किया 500 quantity चार रुपे के हिसाब से that is 2000 खाली और अब मेरे पास तीन तरीके के वराइटे होगे 100 वाले भी हैं 300 वाले भी और 500 वाले यह हैं 5 वाला यह 6 वाला यह 4 वाला यह 500 अठारा सो और 2000 है ना अब चलिए हम 4 तारीक को हमने इशू कर दिये और जो इशू किये ना 4 तारीक को हमने यहां ब्रैकेट कर दिये चार तारीक को मैंने इशू किये 800 quantity 800 unit अब हमारा चुकी है कौन सा मेथ़ड फीफो तो अब हमारे पास तीन तरीके के unit है ठीक है तीन तरीके के unit है हमारे पास तो तीन तरीके के unit में हमें कितने unit बेचने है 800 तो हमें सबसे पहले यह वाला unit निकालना है कि यह वाला हमें फैसला करना होगा सबसे पहले पहले वाला निकालेंगे यानि हम जब इशू करेंगे तो पहले हमें 100 यूनिट इशू करना पड़ेगा 5 वाला लेकिन हमें तो बेचने 800 है तो अब मुझे बताईए अब कौन सा बेचना पड़ेगा 300 यूनिट और ये 6 वाला लेकिन अब भी 800 नहीं हुए है अब मुझे 400 और बेचने पड़ेंगे इसमें से तभी तो 800 बनेंगे तो अब बताओ 400 कौन से वाला होगा चार वाला तो ईशू की बात करें तो 500 1800 और 1600 अब हमारे पास बचा क्या है बताईए हमारे पास अब टोटल में से कितने बचे हैं सिर्फ 100 ही बचे हैं और वो भी कौन से रुपे वाले चार वाले डेट डेट इस 400 अब जब इशू किया है हमने कितने यूनिट इशू किया है 800 तो 800 में से आपके पास 900 यूनिट पड़े हुए है टोटल के फर्म में तो 800 में से फीफो में थड है तो पुराने वाला पहले बेच हो तो पुराने वाला बेचे दिया तो भाई 100 ही हुए और जो रत है हमें 700 का अब अगला तो 300 है तो 300 बेच दिया तो 400 हो गए और जौरत कितने की पड़ेगी हमें तो 400 अब एक यही तो बचा होगा हमारे पास इसमें से 400 बेच दिये तो इस तरीके से बेच दिये अब हमारे पास जब इसमें से 400 बेचे गए तो मतलब यहाँ पे 100 यूनिट ही तो बचे है तो 100 यूनिट ही यह बचे रहे समझ रहे हैं बात को अब हमने पांच तारीक को मान लिया जाए पांच एक को फिर हमने रिसीव कर लिया मान लेते हैं 600 यूनिट पांच रुपे के हिसाब से देट इस 3000 अब यहाँ पे आगे 100 रुपे और 4 वाला है और 605 वाला है इस से मुस्किल ही नहीं यह सवाल अगर आपको इतना समझ में आ रहा है बस और यह सवाल दस नंबर का पूछा जाता है इस सवाल के अंदर जो भी मैं मानता हूं जस्ट एक फॉर्मेटिंग है और फॉर्मेटिंग से ज़्यादा कुछ नहीं है इस सवाल के अंदर एक बार समझने के बाद हर बच्चा कर लेता है इस सवाल को जब बच्चा कोई लास टाइम पे आता है नै मेरे पास के सर कुछ पास होने के लिए बता दो 10 बार नंबर ये कर रे ये कर लो क्योंकि जल्दी हो जाएगा ये अब मान लेते हैं कि 6 टारिक को 6 1 गो आपको डेट भी specific ध्यान रहना है 6 टारिक को आपने issue कर लिए सब्वोस करो आपने 50 unit issue की है अगर आपने 50 unit issue की है तो आप FIFO के according 600 में से 50 unit निकालोगे या 100 में से 50 unit निकालोगे 100 में से निकालोगे न तो 100 में से 50 unit निकाला तो 50 into में 4 यानि 200 के unit निकल गए अब balance जो बचा अब 50 बच गए 4 वाले और 600 बच गए 5 वाले यानि हमारे पास 200 और 3000 बच गए 7 तारिक को मान लेते हैं again issue किया हमने 350 unit तो जब मैं 7 तारिक को again issue करूँगा 350 तो अब मुझे बताइए कैसे कैसे करा जाएगा 600 में से direct 350 निकाल ले या फिर हम पहले 50 निकलेगा है ना पहले 50 निकला चार वाला अब 600 में से कितने निकालेगे 300 तो यह 200 और यह 1500 अब मेर पास जो बचा वो 300 unit बचा 5 वाला 1500 जितने बच्चे live देख रहे हैं सभी बता दे क्या आपको अभी तक के point में कोई दिक्कत है तो आप पूस सकते हो यानि आप लीफो या फीफो की बात देखें अगर आप लीफो या फीफो की बात देखो तो वो पता है कहां पर नजर आता है स्रिफ स्रिफ और स्रिफ वो नजर आता है issue के time पर receive करते जाओ और add करते जाओ लेकिन जब issue करते हो तब ही impact दिखता है उसका तो अब हमसे पूछा जा सकता है question question number one कि कि आप बताइए closing stock का value क्या है तो जवाब है closing stock का value कितना है 1500 जो समान बेचा है वो कितना जो समान आपने issue किया है उसकी total value क्या है तो इस total वाले column को total करके बता सकते हैं ठेक है बस आपका question इतना ही पूछा जाएगा इससे जादा नहीं पूछा जाएगा हाँ dates बढ़ जाएंगे उसके अंदर पहले यहां तक बताईए जितने भी live class में बच्चे हैं फटा फट से बता देजिए समझ में आया या नहीं आया कितना आया कितना गया सारी बाते बताते जल्दी से comment में फिर हम आगे चले नहीं तो सर लीफो फॉर्मेट वही सेम है बिल्कुल लीफो हो चाहे फीफो हो चाहे वेटेड एवरेज हो फॉर्मेट तीनों में सेम है अंशी का कोई बात नहीं इस चेप्टर का पिछले चेप्टर से लेना देना नहीं है अगर आप स्टार्टिंग से जोईन हो आज की क्लास में तो डेफिनिटली आपको समझ में आएगा यह चेप्टर बताइए किसी बच्चे का डाउट पताएए फटाफट डाउट कि आई डोंटनों नथिं अबाउट सलेवस यह आपके फोल्डर में मैंने डाला हुआ है कि सलेवस में क्या-क्या है आपके पांच यूनिट है 4 यूनिट थियोरी का है और उसमें से कुछ एक computer के component पूछे जाते हैं आप वीडियो के content में जाएंगे मिल जाएगा बिल्कुल course के बारे में भी बता देंगे आपको सारा वीडियो आप content में जाके देखेगा each and everything को explain किया हुआ है बाकि आपकी classes TTS में रहती है जो कि इस मन्थ TTS रखेंगे और maybe probability है कि November 15 के बाद यानि आपका दशेहरा दिवाली खतम हो जाए उसके बाद regular class रहेगी आपकी 15 से 18 दिन की और हमारा target है 5 December तक अपना syllabus को खतम कर ले और आपका 18 December से exam स्टार्ट हो जाएगा total हमारे 5 unit है इसके अंदर और 5 unit cover करेंगे और exam में भी एक बार आपका exam भी 5 questions पूछे जाएंगे वो सारी चीज़े मैंने बताई हुई है फिर भी एक बार मैं एक अलग से separate video बना के दे दूँआ तो मैं एक बार इसको अगर remind करवाँ इसको तो sir हमारा चल क्या रहा है that is inventory chapter का नाम है unit number 2 10 number का आपके exam में सवाल पूछा जाएगा और inventory stock को बोलते है stock को manage करना सीखना है कौन manage करेगा एक go down होता है और एक customer होता है और एक manufacturer होता है तो go down वाला manage करेगा और go down वाला क्या करेगा एक register बनाएगा और उस register को क्या नाम देते हैं हम store laser और register को बनाने के काफी सारे तरीके हैं या तो आप periodical कर सकते हो या फिर आप perpetual कर सकते हो अगर periodical है तो आप weekly या मन्तली बनाओगे perpetual है तो आप daily बनाओगे इसमें अगर मैं perpetual की बात करूँ तो यहां पे तीन methods हैं आपके लीफो, फीफो and weighted average लीफो का मतलब नए वाला पहले माल इशू कर दो फीफो का मतलब पुराने वाला पहले इशू करो वेटिड में mix करके करना है मैंने एक लीफो से आपको फीफो से एक questions करके दिखाए जिसमें पुराने वाला माल पहले बेचा सबसे पहले तारिक को 100 quantity आया तो 500 तो balance भी हमारे पास बच गया 500 फिर हमने दो तारिक को 300 unit लिया तो फिर हमारे पास दो type के stock बच गए हैं एक 100 unit और एक 300 unit इसके बाद देखा जाए इसके बाद तीसरे time पे भी हमने खरीदा 2000 का अब हमारे पास तीन type के unit हो गए हैं तीनों उपर वाले भी हो गए और ये तो इतने unit हो गए हैं अब हमने 4 तारिक को issue कर दिया है तो issue कितने unit किये हैं 800 unit मैंने यहां लिख दिया है तो 800 unit मैं क्योंकि यह FIFO है तो पहले ये वाला 100 बेचेंगे फिर ये वाला 300 बेचेंगे अब 400 और कम पड़ रहे हैं तो इसमें से 400 निकालके हमने इसको बीचा है rate पे खासा दियान देना है अब मेरे पास जो stock बचा only 100 बचा है वो किस में से बचा है only 100 सर इस 500 में से only बचा हुआ है 5 उन को क्या है receive 600 5 3,000 रुपिस ठीक है अब बात करते हैं सर हमने 600 unit खरीद लिया तो ये add-on होके total इतना हो गया अब हमने फिर से issue किये 50 अब हमारे पास challenges सर दो तरीके के unit है 50 इसमें से दे इसमें क्योंकि फीफो चल रहा है तो इसमें से 50 दे लिया और इसका rate 40 था अब दो तरीके का 50 ये बचा हुआ है और 600 ये बचा हुआ है last में मैंने 300 issue किया है जिसमें से 50 हमने पहले ये वाला ले लिया और इसमें से मैंने 300 ले लिया अब मेरे पास net में 300 unit बचा हुआ है examiner ने पूछा कि बताइए आपके पास closing stock कितने quantity है तो सर 300 quantity है किस rate के हैं सर 5 रूपे के rate से हैं कितने रूपे के हैं सर 1500 रूपे के हैं हम तीनों जवाब easily दे सकते हैं देखो अंसी का जो S.W.L. का study material मिला है खास कर account उसमें से inventory chapter बहुत ही अच्छा दे रखा है आप कर सकते हो बाकी chapter आपके सही से नहीं given उसमें even though single entry भी given है जो कि slayvers का part नहीं है तो बहुत सारे slayvers वो पुराने चलाए जा रहे हैं अब नए वाले इस साल का मैं देखूंगा कि क्या मिला है study material में उसमें single entry दे रखा है जो कि not a part of slayvers और कुछ chapter ऐसे भी डाल दी है जो कि slayvers का party नहीं है तब भी डाला हुआ है तो उसको अभी आप ignore करें book आप ले ले जे आर मोंगा अब देखिए मैं इसी को अगर मैं imagine करना आप अभी सीख नहीं रहे हो बस imagine करो तो दिमाग से सोचते हैं कि अगर हमारा होता अगर हमारा होता लीफो तो मैं जो 800 यूनिट निकालता तो 500 ये वाला निकालता और 300 ये और यह 100 जो बसता वह 5 रुपे वाला बसता बस यही concept हमें लीफो के अंदर follow करना है चीक है न तो कुछ एक सवाल है देख लेते हैं यह किसकी बात कर रहा है यह भी फीफो की बात कर रहा है और कहता है periodic inventory अभी periodic नहीं करेंगे हम सिर्फ अभी सीख रहे हैं कौन सा perpetual तो इस सवाल को आपके book का पहला सवाल है तो अंडर हम perpetual system इसको कर लेंगे अब देखिए सब से पहले opening stock given है सब ओपनिंग stock कितने given है 1000 unit 20 वाले तो इस सवाल को कर ली क्या इस सवाल को कर ले 5-6 entry एक 2-3-4-5-6 entry है मैं थोड़ा सा आप सभी के पास किताब हो तो आप देखिएगा ठीक है चलिए मुझे पिछला questions का format follow करना पड़ेगा चलिए इसको ठीक कर लेते हैं हमें format ही तो चाहिए खोड़ा time बच जाएगा और कुछ नहीं झाल मुझे खोड़ा झाल मुझे झाल कर च बचल चलिए सर इसी फार्मिट को मैंने कॉपी कर लिया थोड़ा टाइम बचाने के लिए और और कोई रीजन नहीं है हम फटा फट से कर लेते हैं और कौन से मेथट बोला गया है अंडर फीफो और हम फीफो कर रहे है साइद यह आपको प्रॉपर विज्वल ना हो तो आप सब भी बच्चे के पास किताब है किताब में से देख सकते है सरकिताब का नाम क्या है सरकिताब का नाम जे आर मौंगा है और आपकी किताब का ही कुश्चन है ये चलिए कहता है जन्वरी एक को उपनिंग बैलंस है तो हम लिखेंगर यहां एक एक तो अब यह भी ब्लैंक चला जाएगा है ना चलो एक कॉलम नीचे है क्या कोई बात नहीं कितने बैलेंस है उपनिंग में हजार क्वांटिटी कितने वाला पीस वाला मतलब बीस हजार मतलब बीस हजार ठीक है चलिए इसके बाद हम बात करते हैं फरवरी दस कहता है परचेस किया है यानि रिसीव कितने प क्वांटिटी रिसीव किये थर पांसो कितने वाला 25 कितने हो गया है बारा पांसो दस एक हजार और पांसो पच्चिस नहीं नहीं बीस और पच्चिस बीस हजार और बारा 500, एक डन, दो डन तेरा तारिक को फिर 400 खरीद लिये 22 में, फिर से रिसीव कितने 400, 22 80, 800 अब मेरे पास बचे 1500, और 400, ये 22 ये 25, ये 20 ये 20,000 ये 12,500 और ये 80, 800 थोड़ा स्पीड में कर रहे हैं लेकिन ठीक है, आसान सवाल है अब मेंने 1200 यूनिट इशु करें सोर्ड याने इशु, कब किये मैंने 20 को हमने इशु कर दिए कितने 1200 तो सर, 1200 यूनिट किया फीफो है तो पहले 1000 ये वाला निकालो और फिर 200 इस में से निकालो, यानि 500 200 इसमें से निकालो तो कितने वाला 25 वाला तो यह सर्थ 20,000 और 25,000 5000 ही होंगे न चलिए अब बचे कितने इसमें से बचे 300 इसमें से बचे 400 यह 25 यानि 75 और यह 22 यानि 88 20 के बाद फिर 6 अपरेल को हमने 500 यूनिट बीच दिये 6, 4 को मैं डेट के आगे कई बार नहीं लिख रहा 2, मार्च सा गया मार्च है यह तीन है यह देट देख ले ना इक वाठीक है फिर से इसू किया कितने इसू किया हमने 500 अब 500 कौन सा लेंगे हम सर्थ एक तो 300 यह चला गया 25 और 200 इसमें से चला गया यह होगी हमारा 44 देख रहे हो कितना असान है यह और यह बचे कितने इसमें से है ना थोड़ा स्पीड में कर रहा हूं लेकिन आप देखेंगा बाद में ठीक है पेज नंबर क्या है पेज नंबर क्या है बता दो किसी बच्चे का 10.9 है पेज नंबर फिर 12 तारिक को मैंने 400 पर चेस कर लिया 12 तारिक को मैंने रिसीव कर लिया कितने 400 किस रेट का 25 तो कितने हो गए 10,000 तो 200 हो गए 22 वाले और 400 हो गए 25 वाले 10,000 चोब वाले सो 10,000 और 4400 इसके बाद क्या किया है लास्ट 30 जून 36 ईश्यू कर दिया कितने 500 तो 200 ये वाले और 300 ये वाले 22 और 25 तो ये होगे 4400 और ये होगे 75 और बचे कितने 125 तो बचे के 200 तो आप आंसर चेक कर सकते हो आंसर में given होगा तो ये पूरा सवाल था simple सा और ऐसे ही question पूछे जाएंगे आपसे exam में ठीक है तो हमने periodic कर रहा है तो आज हमने एक method खतम कर लिया that method is कौन सा हमारा FIFO method अगली class Saturday नहीं है मैं Saturday यहाँ पे नहीं हूँ मैं Sunday लूँगा class Sunday की timing क्या रहेगी सर आपकी Sunday की timing रहेगी साड़े तीन बज़े दिन में ठीक है साड़े तीन बज़े college बगरा सब हो जाएगा जिनका है साड़े तीन पॉने चार बज़े तक हम class start करेंगे कब Sunday और Sunday तो doubt भी लेना है झाल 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 झाल